अनीता जब पहली क्लास में थी तो सबसे पहली बार उसके सर में जुएं हुई और इसका पता भी घर वालों को तब चला जब अनीता की माँ के सर में खुजली होने लगी। माँ जी, मेरे सर में बहुत खुजली हो रही है, देखना जरा कहीं जुएं तो नहीं हो गई। अरे मुझे तो दिखाई नहीं देगा, जा मेरा चश्मा लेकर आ, फिर देखती हूँ। दादी जब अनीता की माँ का सर देखने लगती है तो वह हैरान हो जाती है कि उनके सर में जुएं थी। हे भगवान, मेरे सर में जुएं कैसे हो गई? जरूर अनीता के सर में होंगी, स्कूल में बच्चों के सर में जुएं हो ही जाती हैं। आज ही मैं उसे डॉक्टर के पास ले जाती हूँ और उसके लिए दवाई लेकर आती हूँ। हाँ हाँ बहू, ये काम तू आज याद से कर लेना, वरना तो सबके सर में जुएं हो जाएंगी। अनीता की माँ उसके लिए दवाई लेकर आती है और जैसे ही वह उसके सर में दवाई लगाती है, सर की जुओं के चलने से और दवाई की बदबू से अनीता को परेशानी होने लगती है। वह रो रो कर सारा घर सर पर उठा लेती है। उसकी माँ को मजबूरन उसका सर धोना पड़ता है, पर इस घटना से अनीता के मन में इतना डर बैठ जाता है कि वह अपनी माँ को सर में तेल भी नहीं लगाने देती थी और शैम्पू भी नहीं करने देती थी। सारे घर वाले अनीता को प्यार से, डांट से, मार से भी समझाने की कोशिश करते, लेकिन अनीता के डर को कोई नहीं निकाल पाता और उसके बाद अनीता के सर में कभी जुएं जाती ही नहीं और देखते ही देखते अनीता बड़ी हो जाती है।
अनीता की माँ, अनीता को कहो कि अपना सर साफ कर ले। मेरे जानकार हैं कॉलेज वाले, वहां पर एडमिशन होने के बाद भी अगर ये इसी तरह अपना सर खुजाती रही तो कितनी बेइज्जती होगी।
आप मुझे ऐसे बोल रहे हो जैसे कि आपकी लाडली मेरी सारी बातें सुनती हो। बचपन से जवान हो गई, लेकिन मजाल है जो इस लड़की के मन से डर निकला हो। इसलिए मुझे उसका कमरा, बिस्तर सब कुछ अलग करना पड़ा। अब क्या बताऊं आपको, आज सुबह जब उसके बिस्तर की चादर बदलने गई तो तकिए पर भी जुए घूम रही थी। आप ही समझाओ उसे। तभी अनीता वहां पर जीन्स, टी शर्ट और सर पर सारे बालों को बांधकर उसके ऊपर कैप लगाकर आती है। माँ, मैं इन जुओं के साथ रह लूंगी, लेकिन कोई दवाई अपने सर पर नहीं लगाऊंगी। अरे दवाई नहीं लगानी तो मत लगा, कम से कम अपने बालों को रोज धोकर जुओं वाली कंघी तो मार सकती है ना, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। अनीता के पिताजी उसका एडमिशन करा देते हैं, लेकिन कॉलेज में सभी उसके पहनावे को देखकर उसकी हंसी उड़ाने लगते हैं। एक दिन एक लड़की मजाक मजाक में उसके सर की कैप हटा देती है और कैप हटते ही उसके कंधों पर जुए ही जुए गिर जाती हैं। अ- अरे देखो देखो, अनीता के सर में जुए हैं, तभी अपने सर पर कैप लगा कर रखती है। छी छी, कितनी गंदी है, इतनी बड़ी होकर भी इसके बालों में कितनी जुएं हैं। अरे इससे दूर रहो, वरना हमारे सर में भी जुएं हो जाएंगी।
उस दिन के बाद अनीता से सब दूर रहने लगे। कॉलेज में कोई भी लड़की उससे बात नहीं करती थी। अनीता को यह सब इतना बुरा लग रहा था कि उसने अपनी पढ़ाई ही छोड़ दी। हे भगवान, हमारे घर में कितनी नालायक औलाद पैदा कर दी तुमने। अरे लड़की, तुझे अपने बालों की जुएँ साफ करनी चाहिए थी, ना कि कॉलेज छोड़ना चाहिए था। मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि इसने जुओं का अचार डालना है क्या। अनीता, ये फैसला तुम्हारा बिल्कुल गलत है कॉलेज छोड़ने का। तुम्हें कॉलेज नहीं छोड़ना चाहिए था। तुम मेरे साथ चलो, आजकल तो बहुत सारे अच्छे डॉक्टर हैं, कोई इलाज करवाते हैं। नहीं माँ, जुओं वाली दवाई डालने के बाद सर में जुएं बड़ी तेजी से इधर उधर घूमती हैं और काटती हैं, सांस लेना मुश्किल हो जाता है। नहीं माँ, मैं किसी डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगी। अनीता की जिद के आगे सारे घर वाले हार जाते हैं, लेकिन वह लड़की डॉक्टर के पास नहीं जाती। फिर एक दिन अनीता के लिए एक अच्छे घर से रिश्ता आता है और वह लोग अनीता को पसंद करके चले जाते हैं।
अनीता की माँ, हमारी बहुत बेइज्जती हो जाएगी। ये लड़की तो स्टेज पर बैठकर भी अपना सर खुजाती रही होगी। जिस समय भी इस लड़की को देखो, उसी समय इसके दोनों हाथ सर के अंदर होते हैं।
मैं सब कुछ करके देख चुकी हूँ, लेकिन कुछ नहीं हो पा रहा। दिल तो करता है इसको गंजा करा दूं। तुम कुछ भी कह देती हो, मैं अपने सुंदर लंबे बालों को नहीं कटवाऊंगी। भगवान से तो डर, सुंदर बाल उन्हें कहते हैं जिसके अंदर जुए नहीं होती। शादी में जब सभी रिश्तेदार घर आ जाते हैं और सबको पता चलता है कि अनीता के सर में जुए हैं, तो कोई भी उसके पास नहीं जाता। जैसे ही वह किसी के पैर छूने लगती है, सब दूर से ही कह देते हैं बस बस। फिर शादी वाला दिन आता है। अनीता वरमाला के लिए स्टेज पर खड़ी हुई थी। वह बार-बार एक हाथ से अपने सर को खुजा रही थी। तभी कैमरामैन बोलता है,
मैम, आप अपने सर में खुजली करना बंद कीजिए, फोटो लेने में दिक्कत हो रही है।
माँ, मुझे तो लगता है भाभी के सर में जुएं हैं। नहीं नहीं, जरूर उसे कोई पिन चुभ रही होगी। आजकल हेयर स्टाइल बनाने में कितने पिन लगा देते हैं ये लोग। फिर जैसे तैसे करके अनीता की वरमाला होती है और अनीता बिहा कर ससुराल आ जाती है। जब वह अपने कमरे में आकर अपना ड्रेस चेंज करती है, अनीता अपने बालों से हेयर स्टाइल को हटा देती है। तब वह आराम से बैठकर दोनों हाथों से सर में खुजली करने लगती है कि तभी उसका पति अतुल अंदर आता है और उसे इस तरह सर में खुजली करता हुआ देखकर कहता है,
क्या हुआ तुम्हारे सर में? तुम इतनी बुरी तरह खुजा क्यों रही हो?
नहीं नहीं, वह छह सात घंटे से हेयर स्टाइल बना रखा था ना, पिन चुप चुप कर सर में दर्द होने लगा है।
अच्छा, ये बात है। अब तो अच्छा लग रहा है ना? देखो अनीता, हमारे घर में सभी खुले विचारों वाले हैं। तुम्हें किसी चीज़ की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तुम अपने बालों को खुला रखो या जूड़ा बनाकर रखो, बस तुम रिलैक्स रहना।
अगले दिन अनीता जूड़ा बनाकर नीचे आती है। अरे भाभी, आपने इस तरह चिपके हुए बाल क्यों बना रखे हैं? अगर साड़ी पर बाल खोलती तो ज्यादा सुंदर लगती। आ, मुझे चूड़ा बनाकर रहना ज्यादा अच्छा लगता है। तुम्हें जैसे बाल बनाने हैं बनाओ बहू, यहाँ पर कोई रोक टोक नहीं है। इस तरह अनीता किसी भी तरह अपने बालों की जुओं को छुपाने की कोशिश करती रहती। एक दिन अनीता अपने कमरे में आती है तो देखती है उसका हेयर ब्रश से उसकी ननद अपने बाल बना रही है। सॉरी भाभी, मुझे कॉलेज के लिए देर हो रही थी और मेरा हेयर ब्रश नहीं मिल रहा था, इसलिए मैंने आपके ब्रश से कंघी कर ली। फिर उसकी ननद कॉलेज चली जाती है। वह पूरा दिन अपने सर में खुजली करती रहती। घर आकर वह कहती है, माँ मेरे सर में तेल डाल दो, कसम से इतनी खुजली हो रही है बता नहीं सकती, पूरा दिन हो गया मुझे अपना सर खुजलाते हुए। ये सुनकर अनीता की सांस ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे रह जाती है। वह घबरा जाती है कि आज तो पोल खुल ही जाएगी कि उसके सर में जुए हैं। तभी अतुल भी ऑफिस से आता है और अपनी माँ से कहता है,
माँ, कई दिनों से सर में बहुत खुजली हो रही है और आज तो हद ही हो गई है। मैं सर खुजा खुजा कर थक गया, लेकिन खुजली खत्म ही नहीं हो रही।
अरे दोनों बहन भाइयों को सर में खुजली हो रही है, आओ जरा मैं तुम्हारा सर देखती हूँ। और जब वह सर देखती है तो हैरान रह जाती है। दोनों के सर में जुए थी और अतुल के सर में तो जुए भरी पड़ी थी। हे भगवान, इतनी सारी जुएं, हमारे घर में तो किसी की भी जुए नहीं। माँ, आज सुबह मैंने भाभी के ब्रश से बाल बनाए थे और तब से मेरे सर में खुजली हो रही है। इसका मतलब भाभी के सर में जुए हैं। तभी अनीता की सास अनीता को बुलाती है और सच जानने की कोशिश करती है। तब अनीता रोते हुए बता देती है कि बचपन से उसके सर में जुए हैं और वह कोई भी दवाई लगाने से डरती है, यहाँ तक कि वह शैम्पू भी हफ्ते में एक ही बार करती है। भाभी, आज के जमाने में तो किसी के सर में जुए नहीं होती, आप प्लीज मेरी किसी चीज को हाथ मत लगाना, मैं तो अभी किसी अच्छे डॉक्टर से दवाई लेकर आती हूँ। अनीता को रोता देखकर अतुल को उस पर तरस आ जाता है और वह उसे प्यार से समझाता है।
देखो अनीता, तुम्हारे घर वालों ने शायद तुम्हें ढंग से समझाया नहीं है, लेकिन तुम्हें इन सब चीज़ों से डरने की ज़रूरत नहीं है। आजकल बहुत सारे इलाज हैं। तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें किसी अच्छे डॉक्टर के पास लेकर चलता हूँ। तुम्हें पता है, तुम्हारी स्किन से ये जुएं चिपकी रहती हैं और तुम्हारा खून पीती हैं। तुम्हें स्किन प्रॉब्लम भी हो सकती है।
नहीं नहीं, मैं डॉक्टर के पास नहीं जाऊंगी, वे लोग दवाई देंगे और फिर सारी जुएं मेरे सर में नाचने कूदने लगेंगी। उस समय मैं बता नहीं सकती, दिल करता है सारे बालों को जड़ से उखाड़ दूं।
अतुल बेटा, यह तो बहुत डरी हुई है। लगता है इसकी माँ ने दवाई लगाने से पहले इसे समझाया नहीं होगा। ऐसा होता है। जा, इसे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा दे। फिर अतुल अनीता को लेकर एक अच्छे डॉक्टर के पास जाता है। वे पहले अनीता की काउंसलिंग करते हैं। उसके बाद अनीता का इलाज शुरू होता है। पंद्रह दिन के अंदर ही अनीता के सर से सारी जुएँ खत्म हो जाती हैं। वह पहली बार ज़िंदगी में राहत महसूस करती है। आज उसके हाथ उसके सर में नहीं जा रहे थे। उसने अपने बालों को खोला हुआ था, जो बहुत ही सुंदर लग रहे थे। वह शीशे के सामने खड़े होकर कहती है, आज कितना अच्छा लग रहा है। सर में एक भी जू ना तो काट रही है, ना चल रही है, और मैं खुले बालों में कितनी सुंदर लग रही हूँ। तभी अतुल कमरे में आता है और अनीता के कंधों पर हाथ रखकर कहता है,
अगर तुम मुझे पहले ही दिन बता देती तो अब तक तुम खुले बालों में इसी तरह ही सुंदर दिखाई देती। सच में अनीता, तुम खुले बालों में बहुत सुंदर लगती हो।
यह सुनकर अनीता शर्मा जाती है और अतुल को thank you कहती है।
शैली की आज सरकारी बैंक में नौकरी का पहला दिन था। इस दिन का वो बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी और आज वो बहुत खुश थी, क्योंकि ये सारी कामयाबी उसे सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी बड़ी बहनों के त्याग से मिली थी। शैली की दो बड़ी बहनें थीं, संध्या और नेहा। बचपन में ही उनके घर से उनके पिता का साया हट गया। माँ ने घरों में काम करके अपने बच्चों को जैसे तैसे करके आगे बढ़ाया। संध्या बारहवीं कक्षा में थी जब उसके पिता का साया उसके सर से हट गया था। बारहवीं खत्म होते ही वो कोई न कोई जॉब करना चाहती थी। वो खेलकूद में भी बहुत अच्छी थी कि तभी पुलिस के फॉर्म निकल जाते हैं। वो अपनी माँ को बिन बताए फॉर्म भर देती है और पेपर की तैयारी शुरू कर देती है। संध्या दीदी, आगे की पढ़ाई की तैयारी क्यों नहीं कर रही हो? पढ़ाई तो मैं पूरी कर ही लूँगी, लेकिन सबसे पहले माँ का हाथ बटाना बहुत ज़रूरी है। तुम दोनों अभी छोटी हो और मैं चाहती हूँ कि मेरी नौकरी लग जाए तो फिर तुम्हें जो बनना है बन जाना। बस एक महीने की बात है, पता चल जाएगा क्या मेरा सिलेक्शन हो रहा है या नहीं। दीदी, ज़रूर हो जाएगा, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लो, लेकिन जब ये बात माँ को पता चलेगी तो कितना अच्छा लगेगा ना? पर एक बात समझ में नहीं आई दीदी, आपने ये बात माँ को क्यों नहीं बताई? पापा के जाने के बाद माँ कितनी टेंशन में आ गई थी। तुमने देखा है? मैं नहीं चाहती कि माँ को बार बार ये लगे कि मेरी बेटी की कहीं नौकरी नहीं हो पा रही है। नौकरी लग जाएगी तो मैं माँ को बता दूँगी। मैं उनके मन में कोई भी ऐसा विचार नहीं डालना चाहती। हम तीनों की चिंता ही उन्हें कितनी लगी रहती है। आप सबके बारे में कितना सोचती हो? आपसे अच्छी बहन कोई हो नहीं सकती। तीनों बहनें आपस में गले लगती हैं और कुछ समय बाद ही संध्या की मेहनत रंग लाती है। उसे पुलिस में नौकरी मिल जाती है। जब ये बात संध्या की माँ को पता चलती है तो वो खुशी के अपने आँसू रोक ही नहीं पाती और संध्या को गले लगा लेती है।
मेरी बेटी, तूने मेरा सर गर्व से ऊंचा कर दिया। भगवान तुझे ढेर सारी कामयाबी दे। माँ, अब आप आराम से घर बैठो, घर को संभालो। मुझे अच्छा नहीं लगता जो लोगों के घरों में जाकर आप काम करती हैं। मैं हूं ना, मैं सब कुछ संभाल लूंगी और तुम देखना, नेहा और शैली भी जल्दी कामयाब हो जाएंगी। दीदी, मैं तो चाहती हूँ कि मैं सरकारी स्कूल में टीचर बन जाऊँ। मुझे बच्चों को पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है। और मुझे तो बैंक अधिकारी बनना है। मैंने तो पहले से ही सोच रखा है। मेरी टीचर भी कहती हैं कि तुम्हारा मैथमेटिक्स इतना अच्छा है कि तुम्हें तो आगे चलकर या तो अकाउंटेंट बनना चाहिए या फिर किसी बैंक में अधिकारी। सच कहती हूँ, जिस दिन से मेरी मैडम ने ये बात बोली, मेरा दिल पढ़ाई में और ज़्यादा लग गया। <laughs> मेरी तीनों होनहार बेटियां जो बनना चाहती हैं बने। मैं तुम तीनों के लिए बहुत खुश हूँ और संध्या, खासकर तेरे लिए, तूने इतनी कम उम्र में सारे घर की जिम्मेदारी को संभाल लिया। संध्या अपनी ट्रेनिंग पर चली जाती है और दोनों बहनें घर पर रहकर अपनी माँ के साथ काम में हाथ बटाती और अपनी पढ़ाई करती। डेढ़ साल की ट्रेनिंग के बाद संध्या घर वापस आती है। वो पुलिस में सिपाही के पद पर भर्ती हुई। एक साल की पढ़ाई छोड़ने के बाद वो अपनी पढ़ाई को आगे जारी रखना चाहती थी, इसीलिए उसने पत्राचार से अपने पेपर भर दिए। तीन चार साल ऐसे ही काम करते हुए निकल गए कि तभी नेहा ने भी खुशखबरी दी कि उसका सिलेक्शन हो गया है और वो छोटे स्कूल के बच्चों को पढ़ाने वाली टीचर बन गई है। उनकी माँ बच्चों को आशीर्वाद दे खुशी से फूली नहीं समा रही थी। जैसे ही संध्या अपनी ग्रेजुएशन पूरी करती है, वो एसआई की पोस्ट के लिए अप्लाई कर देती है। दीदी, आपकी सोच को सलाम। मैंने भी आपकी तरह ही सोचा। देखो, अभी मैं नर्सरी क्लास से लेकर पहली क्लास तक की टीचर बनी हूँ, लेकिन मैं अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ूंगी। मैं अपनी पढ़ाई करती रहूंगी जब तक कि मैं बड़ी स्कूल की टीचर ना बन जाऊं। आपको इतनी मेहनत और लगन से काम करता हुआ देखकर ही मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है। बस अब तो शैली के अधिकारी बनने का इंतजार है। सब नॉर्मल होता चला गया और सब अपना अपना काम करने लगे कि तभी एक दिन संध्या के लिए रिश्ता आता है। माँ, अभी तो बहुत कुछ करना है तेरे लिए। मैं अभी शादी नहीं करना चाहती और अभी तो शैली की पढ़ाई भी अधूरी है और नेहा भी अभी और पढ़ना चाहती है। मैं सब जानती हूँ बेटा, लेकिन शादी की एक उम्र होती है और तेरी उम्र हो चुकी है बेटा, इसलिए तो मैं तेरी शादी करना चाहती हूँ और शादी करने से तेरा रिश्ता खत्म थोड़े ही हो जाएगा। मैं मानती हूँ माँ कि रिश्ता खत्म नहीं हो जाएगा, लेकिन जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी ना। संध्या की जिससे उसकी माँ ने शादी तय की थी वो बहुत ही अच्छा इंसान था और एक सरकारी अधिकारी भी। संध्या के विचार उसे बहुत अच्छे लगे और उसने संध्या से कह दिया कि तुम बेफिक्र होकर मुझसे शादी कर सकती हो और मैं तुम्हें कभी भी तुम्हारे परिवार की मदद करने से नहीं रोकूंगा।
ये बात संध्या को बहुत अच्छी लगी। उसने शादी के लिए हाँ कह दी। फिर संध्या की शादी बड़ी धूमधाम से हुई। कुछ समय बाद संध्या ने वापस अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर ली और वो अपने ससुराल वालों के साथ साथ अपने मायके वालों का भी पूरा ध्यान रखती थी और अपनी नौकरी का भी। देखते ही देखते वक्त पंख लगा कर उड़ गया। शैली ने भी अपने बैंक के अधिकारी पद के लिए अप्लाई कर दिया। आज शैली एक सरकारी बैंक में अधिकारी बन गई। आज शाम को घर पर एक छोटी सी पार्टी थी, जिसमें संध्या और संध्या के ससुराल वाले और नेहा के दोस्त और शैली के दोस्त सब आए हुए थे। माँ, अब तेरी सब टेंशन खत्म हो गई है। नेहा के लिए एक बहुत अच्छा रिश्ता है मेरी नज़र में। अब तुम कहो तो मैं बात आगे चलाऊं। देख बेटा, मुझे कभी भी तेरी सोच और तेरे फैसलों पर शक नहीं हुआ। अगर तुझे लगता है ऐसा है तो उन्हें इस इतवार घर बुला ले। नेहा खुद भी देख लेगी। पार्टी खत्म होने के बाद सारा परिवार बैठकर इसी बारे में बात कर रहा था। अगले इतवार नेहा को देखने के लिए रोहन आता है। रोहन के परिवार वालों से मिलकर संध्या की माँ बड़ी खुश होती है और नेहा का रिश्ता रोहन के साथ तय हो जाता है। कुछ महीने बाद नेहा भी शादी कर अपने ससुराल चली जाती है। संध्या दीदी, नेहा दीदी, आप सबकी मेहनत और लगन से देखो, आज मैं भी कामयाब हो गई। अब आप दोनों अपने परिवार को अच्छे से देखो और माँ की ज़िम्मेदारी मैं खुद उठाऊँगी। <laughs> देख रही हो माना, अब हमारी छोटी बहन बड़ी हो गई है, कितनी बड़ी बड़ी बातें करने लगी है। शैली बिल्कुल सही कह रही है बेटा, अब तुम दोनों अपने अपने परिवार को आगे बढ़ाओ। अब शैली और मैं दोनों खुद को संभाल लेंगे और तुम तीनों के बगैर ये परिवार कभी भी पूरा नहीं है। नेहा और संध्या ने अपने परिवार को संभाल लिया और अब दोनों बहनों के यहाँ एक एक बच्चा भी था। तभी शैली की शादी तय हो जाती है। अब सबके सामने दिक्कत ये थी कि माँ का ख्याल कौन रखेगा। देखो बच्चों, लड़कियों को ब्याह कर अपना परिवार बनाना ही पड़ता है। तुम मेरी चिंता मत करो, सब सही हो जाएगा और मैं अपना ख्याल खुद भी रख सकती हूँ। और फिर तुम तीनों तो बीच बीच में आती ही रहोगी। <laughs> तभी संध्या का हस्बैंड घर पर आता है। संध्या की माँ की बात सुनने के बाद वो बोलता है,
माँ जी, आपकी तीनों बेटियाँ ही नहीं, हम भी आपके बेटे हैं और हम सारी परिस्थितियों को अच्छे से समझते हैं। आपको कभी भी अकेला होने का एहसास नहीं होगा। फिर आपकी तीनों अफसर बेटियाँ तो हर पल ही आपकी देखभाल के लिए खड़ी रहती हैं।
यही बात तो अपनी इन तीनों बेटियों को समझा रही हूँ। पता नहीं इन्हें किस बात की चिंता है। अरे शैली को भी अपना घर बसाना है। माँ के लिए इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है कि उसकी तीनों बेटियाँ अपना अपना घर बसा लें।
माँ, आप बहुत अच्छी हो, लेकिन हमें आपकी फ़िक्र है। शैली के चले जाने के बाद घर बिल्कुल खाली हो जाएगा। आप अकेली कैसे रहोगी? या तो फिर आप हमारे साथ आकर रहो। बेटा, वहाँ रहूँ, यहाँ रहूँ, क्या फ़र्क पड़ता है? मुझे बस इतना पता है कि मेरी तीनों बेटियाँ मेरा बहुत ख्याल रखती हैं और मुझे कोई भी तकलीफ़ नहीं है। और कुछ होगा तो मैं तुम्हें फ़ोन करके बताया करूँगी ना। माँ की चिंता के बीच में ही शैली की शादी हो जाती है और सभी अपने अपने घरों में खुश थीं। अब तीनों बहनों ने अपनी एक अलग दिनचर्या बना ली थी। एक दिन एक बहन, दूसरे दिन दूसरी बहन घर पर आकर अपनी माँ का पता लेती रहती थी। इसी बीच नेहा सबको एक खुशखबरी देती है कि उसने एक बड़े स्कूल की टीचर बनने के लिए जो अप्लाई किया था, उसमें उसका सिलेक्शन हो गया है और अब वो बड़े स्कूल की टीचर बन गई है। ये सुनकर संध्या और शैली बहुत खुश होते हैं और नेहा अपने घर एक बड़ी सी पार्टी देती है, जिसमें वो संध्या के घर वाले, शादी के घर वाले और अपनी माँ सबको आमंत्रित करती है। हो सकता है मैं गलत सोच रही हूँ, लेकिन मेरे मन में एक विचार आया है। मेरी माँ घर पर अकेली रहती है और हमारे दोनों के जाने के बाद मेरी सास भी घर पर अकेली रहती है। मैं सोच रही थी इन दोनों के लिए अगर हम कोई ऐसा काम शुरू कर दें जिससे ये दोनों अपने आप को बिल्कुल भी अकेला ना महसूस करें तो कैसा रहेगा? सब नेहा की तरफ़ देख रहे थे और उससे पूछ रहे थे कि आखिर उसने ऐसा क्या सोचा है। मैंने ये सोचा है कि हम गरीब छोटे बच्चों को फ्री में पढ़ाएँ ताकि उन लोगों को शिक्षा मिल सके। मम्मी और मेरी सास इतनी पढ़ी लिखी हैं कि वो उन्हें बेसिक पढ़ाई करवाएँ। आगे की पढ़ाई के बारे में हम लोग बाद में सोचेंगे।
तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया सचमुच में। ये तो बहुत अच्छा रहेगा, इस तरह इन लोगों का टाइम भी पास हो जाएगा और छोटे बच्चों की मदद भी हो जाएगी।
शैली और संध्या भी इस बात के लिए बड़ी खुश हो जाती हैं और आगे बच्चों की पढ़ाई में मदद करने की बात भी कहती हैं। और देखते ही देखते तीनों अफसर बहनें अपने साथ साथ और बच्चों को भी कामयाब बनाने की राह में लगा देती हैं।